हाय दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे GAIL (India) Limited की, जिसके अंदर इस समय काफ़ी बढ़िया पैटर्न बनते हुए नजर आ रहे हैं और उसके साथ साथ अगर आप समझेंगे तो इस शेयर के अंदर टारगेट भी बहुत ज़बरदस्त आते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक महीने के चार्ट को अगर आप एनालाइज करेंगे तो यहाँ पर कोई बड़ी मूवमेंट आती हुई नज़र नहीं आ रही है। छः महीने के चार्ट को अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे तेईस परसेंट तक के रिटर्न इस शेयर से निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि शेयर अभी भी 105 पर है और 105 से ऊपर अभी और कितना ऊपर ये जाने वाला है उसको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब जो टारगेट आते हुए दिखाई दे रहे हैं इस शेयर के ऊपर वो काफ़ी बुलिश है और जो बायर है और एक्सपर्ट है वो दोनों ही इस शेयर के लिए बहुत ही बुलिश दिखाई देंगे। यानी कि अगर ईयर टिल डेट की मैं बात करूं और एक साल के डाटा को कंपेयर करूं उसके साथ, तो यहां पर आप देख सकते हैं कोई बड़ा फ़र्क आता हुआ नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि सरकारी कंपनी और सरकारी कंपनी के अंदर उठापटक चलती रहती है, लेकिन आपको उस उठापटक के बीच में अपना मौका देखना है। जी हाँ जी, अपना मौका समझने के लिए यही रीज़न है कि इस समय 100 यानी कि 100 रुपये की रेंज में घूमने वाला ये शेयर काफ़ी टाइम से इसी रेंज में घूम रहा है और उससे नीचे ये थ्योरी किस हिसाब से बनती हुई दिखाई दे रही है, फिर से ये ऊपर की तरफ आता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि इस शेयर ने काफ़ी बढ़िया डीप भी लगाया है और वहाँ से ये दोबारा से निकलता हुआ भी दिखाई दे रहा है। अगर मोटे तौर पर देखें पिचासी रुपये का इसने जो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर, और फिर से ये पिचासी अट्ठासी की रेंज में जो लोएस्ट मार रहा है, और अगर हाई की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लगभग एक सौ नौ रुपये का हाई इसने यहाँ बनाया है और इसके ऊपर एक सौ तेरह रुपये का हाई इसने लगभग अप्रैल 2022 में बनाया है। और अब इस समय जो टारगेट आते हुए इस शेयर के ऊपर दिखाई दे रहा है वो लगभग 145 के आसपास है, यानी कि 105 पर चलने वाला ये शेयर अगर आपको और सस्ते में मिलता है तो समझ लीजिएगा कि बहुत बोनस मिलने वाला है, क्योंकि अभी भी इस शेयर के ऊपर चालीस रुपये प्रति शेयर के हिसाब से आप इसके अंदर आराम से मोटा पैसा बना सकते हैं। छोटा शेयर है लेकिन पैसा मोटा बनेगा, क्योंकि आप अच्छी तरीके से जानते हैं सरकारी कंपनी है और सरकारी कंपनी के अंदर आराम से कछुए की चाल की तरह चलने वाला ये शेयर आपको मोटे तौर पर बढ़िया और स्ट्रेंथफुल रिटर्न देगा, क्योंकि ये गिरने वाले शेयर नहीं है। और इसके साथ साथ अगर आप ये समझेंगे कि किस हिसाब से इसके ऊपर जो थ्योरी बनती हुई दिखाई दे रही वो भी आप अच्छी तरीके से जानते हैं। 105 का शेयर 140 में जो आपको आने वाले टाइम में मिलने वाला है, तो अच्छे खासे रिटर्न के लिए इसके अंदर जो परसेंटेज कैलकुलेशन करेंगे वो भी मोटी निकलती हुई दिखाई देगी, जो हालांकि और शेयरों के अंदर उतनी नहीं नज़र आएगी, क्योंकि आप यहाँ जानते हैं कि एकदम कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देने वाले ये शेयर जहाँ पर इनकी जो डिफ्ट है वो बनी हुई है। और उसके साथ अगर आप ये देखेंगे कि कैसे ये शेयर आपको 140 तक, 45 तक और 50 तक ले जाते हैं, और यहाँ पर अगर आप करेक्शन के मोड में भी ये शेयर देखते हैं तो डेफिनेटली आप ये समझ सकते हैं कि इस समय ये शेयर बढ़िया रिटर्न देते हुए दिखाई देंगे।